हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल ड्रीम टीचर 9.0 में। आज का जो सेशन है हमारा वो कंटिन्यू रहेगा। प्रीवियस क्लास में हमने डिस्कस किया था मैथ के सारे क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है। एंड आज का जो सेशन रहेगा वो हमारा कंटिन्यू रहेगा Math Pedagogy का क्वेश्चन। काफ़ी इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो रहेगा आपके CTET के लिए, ठीक है, CTET 2022 के एग्जाम के, के लिए। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का अपडेट हमेशा आपको मिलता रहे। बाकी आप मुझे अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से मुझे आप फॉलो कर सकते हैं क्विज के लिए, पीडीएफ के लिए, ये सारे चीज़ के लिए, ठीक है। बाकी चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। 43 नंबर क्वेश्चन है जो कि कंटिन्यू है, तो 42 है, सॉरी 42 है। तो 42 में है हमारा क्या क्वेश्चन कि गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रतिचित्रण का परिचय देने का मुख्य प्रयोजन क्या है। देखिए ये जो वर्ड है ना प्रतिचित्रण, ये क्या होता है, मैपिंग होता है एक तरफ से। आपने मैथ पढ़ा होगा इस तरह का ट्वेल्थ में, तो ये एक दूसरे का, ये एक दूसरे से क्या कर रहा है, रिलेशन ज्ञात कर रहा है। तो इसी को बोलते हैं मूर्त रूप में कुछ रिलेशन होगा, तो वही है। तो उसमें क्या हो सकता है कि त्रिविम विचार थ्री डी सोच को विकसित करता है, ठीक है, अनुपातिक विवेचना को प्रोत्साहन देता है, विषय को सरल और रुचिकर बनाता है, संख्या को निरस्त को समाप्त करता है। देखिए ये दोनों चीज़ इससे नहीं होता है, ये दोनों चीज़ इससे होता है प्रतिचित्रण से। त्रिविम विचार क्षमता का प्रोत्साहन देता है और अनुपातिक विवेचना को प्रोत्साहन देता है, यानी एक दूसरे के साथ अनुपातिक मतलब तुलना वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो वो हो जाएगा right answer A and B, ठीक है। 43 नंबर क्वेश्चन है, एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से विषय प्राथमिक विद्यालय में गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है। देखिए आपका जो चौपाड़ है ये आपके एनसीएफ में दिया गया है, सममिति ये भी दिया गया है, प्रतिरूप ये भी दिया गया है, जो अनुपात है इसको नहीं दिया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। ये तो याद करने वाली चीज़ है, याद कर सकते हो आप, ठीक है। 44 नंबर क्वेश्चन है, सूत्रों का प्रयोग किए बिना अध्यापक निम्नलिखित में से किन साधन शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग ये दर्शाने के लिए कर सकता है कि विभिन्न आयाम वाले दो आयतों का क्षेत्रफल समान होगा। विभिन्न आयाम वाले दो आयतों का क्षेत्रफल समान होगा। कहने का मतलब कि, कहने का मतलब ये हो गया आपका विभिन्न आयाम यानी लेंथ और ब्रेथ क्या हो, अलग अलग हो। जैसे कि अगर हम ले, एक का लेंथ ले लिए कितना 6 और एक का ब्रेथ के ले लिए 2, ठीक है। और अब क्या किए कि जो नेक्स्ट है आपका उसमें हम कर लिए क्या कि 4 लेंथ ले लिए और 3 इस क्या ले लिए, ब्रेथ ले लिए, तो ये दोनों तो सेम आ गया ना। तो कहने का मतलब इस प्रकार का आयाम, यानी ये आयाम मान लो कि ये है और ये जो आयाम है ये है, तो इसको दिखाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको हम मैप पर दिखा सकते हैं ना।
इस प्रकार से इस आकृति को बना सकते हैं, इस प्रकार से इस आकृति को बना सकते हैं, तो उसमें हम दिखा सकते हैं, ठीक है, मैप के माध्यम से हम दिखा सकते हैं। एंड आपको टाइल्स के माध्यम से भी हम दिखा सकते हैं कि देखो ये इसको इधर से रखा, फिर इसको हम इधर से पलट देंगे तो ये तुम्हारा क्या जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं क्षेत्रफल दिखाने के लिए उसको हम पैमाना नहीं, ग्राफ पेपर और टाइल्स के माध्यम से दिखाएंगे, ग्राफ पेपर और टाइल्स के माध्यम से ही दिखाएंगे। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी एंड डी, यानी सेकेंड नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 45 है आपका, निम्न में से गणित के में उपलब्धि कम होने का कारण क्या हो सकता है? गणित में अगर किसी का उपलब्धि कम है तो इसका कारण क्या हो सकता है? लिंग? नहीं भाई, लिंग तो कोई ऐसा बात नहीं है, सबके लिए समान है ना गणित। सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि ऐसा जरूरी ये नहीं, ये भी नहीं है। गणित का स्वरूप ये भी नहीं है। व्यक्ति की स्वाभाविक क्षमता, हाँ ये हो सकता है। क्या हो सकता है भाई साहब कि गणित हर कोई को नहीं आता है, जरूरी नहीं है कि उसको गणित में इंटरेस्ट हो, कुछ और सब्जेक्ट में भी हो सकता है, इतिहास या क्या बोल सकते हैं एसएसटी में भी हो सकता है, ठीक है। तो जो गणित का उपलब्धि उसके कम है तो यानी कहने का मतलब उसकी व्यक्तिगत स्वाभाविक क्षमता है, ठीक है ना, क्योंकि हर कोई के लिए मैथ वही है, अपना स्वाभाविक क्षमता होता है कि हमें समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो इसको बोल सकते हैं कि व्यक्ति की स्वाभाविक क्षमता होती है अपना। क्वेश्चन नंबर 46 है, ये समझाने के लिए कि वन बाई फोर और वन बाई थ्री से छोटा है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना सबसे अधिक उपयुक्त है? पहला है लघुत्तम समापवर्त विधि का प्रयोग, कागज की पट्टियों का प्रयोग, डायनिक्स ब्लॉक्स का प्रयोग या फिर संख्या चार्ट का प्रयोग। देखिए जो आपका डायनिक्स ब्लॉक है ना, ये आपको होता है जोड़ घटाव मल्टीप्लाई वगैरह ये सब दिखाने के लिए होता है, ठीक है, डायनिक्स बॉक्स। तो यहाँ पर तो इसकी तुलना नहीं कर रहा तो ये तो गलत हो जाएगा। संख्या चार्ट का प्रयोग, संख्या चार्ट से हम अब बच्चों को संख्या चार्ट दिखाएंगे तो वो तो समझ में नहीं आएगा ना प्राथमिक विद्यालय में, तो ये भी गलत हो जाएगा। संख्या चार्ट से तो हम कर सकते हैं पर क्या होगा उसमें हम समझा नहीं पाएंगे आसानी से, तो ये सबसे अधिक उपयुक्त माना है, इसीलिए बोल सकते हैं संख्या चार्ट प्रयोग नहीं होगा। लघुत्तम समवर्तक विधि ये भी नहीं होगा। बाकी आप कागज़ की पट्टियों का प्रयोग करेंगे, यानी मूर्त चीज़ कोई लाएंगे उसके सामने उससे तुलना करेंगे ना, तो वो बच्चा जल्दी समझ जाएगा। जैसे कि अगर बोलिए ये कागज़ है, इसको हम तीन भाग में बांटे और ये यही इतना ही लेंथ का कागज़ को हम चार भाग में बांटे, तो बताओ प्रत्येक भाग किस में बड़ा होगा, तो इसमें बड़ा होगा, तो बोल सकते हैं कि ये बड़ा हो जाएगा, यानी वन बाई थ्री ये वन बाई फोर है, तो बड़ा कौन हो जाएगा, ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं, यानी कागज़ का पट्टियों का प्रयोग करके। राइट आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। 47 है आपका, प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को गणित पढ़ाने के लिए बनाई जाने वाली पाठ्य योजना का निम्नलिखित में से कौन सा अति महत्वपूर्ण पहलू है?
ठीक है, पहला है आपका पाठ्य पुस्तक के अनुक्रम का अनुसरण करना, गणितीय संकल्पनाओं को संरचनात्मक ढंग से प्रस्तुत करना, या फिर विद्यार्थियों को अवसर देना कि वो संकल्पनाओं की संरचना करें, या फिर ऑप्शन नंबर फोर्थ है क्रियाकलाप को लिखना और इस संदर्भ में प्रश्न देना। देखिए क्वेश्चन है आपका कि प्राथमिक विद्यालय पे बोल रहा है गणित पढ़ाने के लिए पाठ्य योजना में से कौन सा महत्वपूर्ण पहलू हो सकता है। तो भाई अगर हम विद्यार्थियों को अवसर देंगे कि वो संकल अपनी संकल्पना को संरचना करें, ठीक है, संकल्पना मतलब बोल सकते हैं कि अपना कॉन्सेप्ट वगैरह ये सब है ना, इसको क्या करे उस चीज़ के लिए आ, संग सोचे विचारे, ठीक है। तो अगर हम विद्यार्थियों को अवसर देंगे यानी खुद से करने के लिए देंगे तो वो ज़्यादा जल्दी सीखेगा, ठीक है। तो ये आपकी पाठ्य योजना में होना चाहिए सबसे प्रथम, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा क्या ऑप्शन नंबर थर्ड। आज का समय से शिक्षा में यही बोला गया है कि doing by learning by doing, learning by doing मतलब करके सीखना। तो ये आपका बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा थर्ड। बाकी सब सही है लेकिन ऑप्शन नंबर थर्ड ज़्यादा प्रीफेयर होगा, अधिक बोला है ना इसलिए। निम्नलिखित में से किस संरचनात्मक गणितीय कक्षा कक्ष का लक्षण नहीं माना जा सकता है? गणित के अधिगम में भाषा और संवादों की भूमिका पर उचित ध्यान दिया जाता है। हाँ भाई, अगर गणित के अधिगम कराना है हमें तो भाषा और संवादों की भूमिका पर उचित ध्यान दिया जाता है, मतलब दिया जा सकता है। अगर हम किसी बच्चों को समझा रहे हैं और उस चीज़ को हम सही मतलब जगह या सही तरीका से ना समझा पाएँ तो कहीं ना कहीं हमारा भाषा की कमी होगा, संवाद की कमी होगा, तो उससे क्या होगा, अधिगम हमारा पूर्ण रूप से नहीं हो पाएगा गणित के लिए। तो ये तो भाई हमारा सही बात बोल रहा है ना कि उचित होता है। अध्या अध्यापक स्वीकार करता है कि दी गई अन्वयन क्रिया को विभिन्न विद्यार्थियों अलग अलग प्रकार के समझ सकते हैं। भाई अपनी अपनी अलग अलग थिंकिंग होती है, ठीक है ना, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। थर्ड नंबर में है प्राथमिक स्तर पर आकलन के लिए विषय परक परीक्षा प्रकार की परीक्षा का उपयोग किया जाता है। देखिए जो जब भी परीक्षा के लिए आ जाए ना, हम कर सकते हैं, पर ये ज़्यादा मोर प्रीफर नहीं हो पाएगा। हम हर बार परीक्षा लेंगे तो उस कहीं ना कहीं विद्यार्थियों की ये कमी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये बोल सकते हैं कि ये ऑप्शन नंबर आपका राइट हो जाएगा। और क्या बोला है क्वेश्चन, लक्षण नहीं माना जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। बाकी इसमें तो भाई गणित और दूसरे पाठ्येतर क्षेत्र के बीच में संबंधों का अधिकार किया जाता है, उजागर तो किया जाता है, ये भी सही हो जाएगा ना। तो गलत कौन है आपका option number third. Forty nine number question है कि निम्न में से कौन से कथन की सहमति गणित के संरचनात्मक से की जा सकती है।
संरचनात्मक मतलब संरचनात्मक मतलब बोल सकते हैं क्या, डूइंग बाय सेल्फ मतलब खुद से करना। गणित तथ्यों को सीखने के बारे में गणितज्ञों से सच्चाई का आविष्कार अपेक्षित करना होना चाहिए। गणित पूर्णतः विषय परक हो, मानदर्शन गणित का महत्वपूर्ण पहलू हो। सही बात है। तो हम बोल सकते हैं कि इसमें जो रचनावादी है ना, ये ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। क्यों? गणित को तथ्यों को सीखने के बारे में क्या होगा, अगर हम उस तथ्य को जानेंगे यानी तार्किक रूप से सोचेंगे, वही तो होता है तथ्य सीखना। अगर हम किसी गणित के तथ्य सीख गए तो उस गणित हमें बनाना आ गया। तो सबसे जो आपका संरचनात्मक में होता है वो होता है कि गणित तथ्यों के सीखने के बारे में होता है, ठीक है। तो ये राइट आंसर हो जाएगा आपका, बाकी सब ऐसे ही दिया है। फिफ्टीन नंबर में आपका निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप बच्चों में त्रिविम समझ को विकसित करने के लिए अधिक उपयुक्त है, यानी थ्री डी सोच, ठीक है, थ्री डी समझ। बोतल की ऊपरी दृश्य का चित्रित करना गलत। ऑप्शन पढ़ते हैं, मानचित्र पर शहरों का स्थान निर्धारण करना, चंद्रमा के उदय होने का समय लिखना, या फिर संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करना। जब थ्री डी सोच कर रहा है तो चंद्रमा के बारे में तो बात ही नहीं हो रहा है। संख्याओं को संख्या रूप में निरूपित करना है तो ये तो थ्री डी में तो नहीं हो पाएगा। बाकी बोतल के ऊपर दृश्य को चित्रित करते हैं तो इससे तभी थ्री डी नहीं हो रहा है। तो थ्री डी कहाँ से होगा? मानचित्र पर हम दिखा सकते हैं शहरों स्थानों को, ठीक है, एक थ्री डी वे में। तो वहाँ से ये थ्री डी समझ उसको आ जाता है, ठीक है ना। उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, उत्तर पूर्व दक्षिण पूर्व, ऐसे ये जो ये जो मतलब डायरेक्शन होता है ये आपको मतलब क्या बोल सकते हैं, त्रिविम विकास करने में सक्षम होते हैं, ठीक है। तो इसलिए बोल सकते हैं कि मानचित्र पर शहर का स्थान निर्धारण करने से त्रिविम समझ जाएगा बच्चे में, थ्री डी सोच आ जाएगा, थ्री डी थिंकिंग आ जाएगा। ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा क्या आपका ऑप्शन नंबर टू। बाकी फिफ्टी वन देखते हैं, गणित के अधिगम में अधिगम के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, गणित के अधिगम में से, ठीक है। गणित में उत्कृष्ट प्रदर्शन की प्रतिभा स्वाभाविक होती है। देखते हैं, अध्यापक के सीखने वाले के प्रति विचारों का अधिगम परिणामों पर प्रभावशाली असर होता है। विद्यार्थियों की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि का गणित के निष्पादन पर असर होता है। विद्यालय में दिए जाने वाले निर्देशों की भाषा का असर बच्चे के गणित के प्रदर्शन पर हो सकता है। देखिए यहाँ पर बोला है सही नहीं है मैथ में, तो देखिए ये जो ऑप्शन नंबर वन आपको दिख रहा है क्या है कि गणित में उत्कृष्ट प्रदर्शन की प्रतिभा स्वाभाविक होती है। अगर हम बोले कोई बच्चा गणित नहीं आता है तो हम उससे कैसे बोल सकते हैं कि गणित में उत्कृष्ट प्रदर्शन एक स्वाभाविक होता है।
जरूरी नहीं है ना। स्वाभाविक का मतलब बोल सकते हैं कि व्यवहार से आता है। स्वाभाविक मतलब एक तरफ से बोल सकते हैं ना कि बिना सीखे भी आ सकता है, उसको बोलते हैं स्वाभाविक। तो बताइए गणित ऐसा विषय है बिना सीखे आ सकता है क्या? उससे हम अपेक्षा कर सकते हैं, उपेक्षा कर सकते हैं कि वो फर्स्ट आएगा बिना पढ़े? नहीं आएगा ना, तो ये आपका गलत हो जाएगा। गणित में उत्कृष्ट प्रदर्शन की प्रतिभा स्वाभाविक होती है, ऐसा नहीं है। जब तक आप पढ़ोगे नहीं तो भाई उत्कृष्ट नहीं हो पाएगा गणित में, ठीक है। तो ये स्वाभाविक नहीं होता है। ओके, तो option number option number A right हो जाएगा आपका। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 52 है कि निम्नलिखित शाब्दिक समस्या के प्रकारों को पहचानिए। शाब्दिक समस्या के बारे में बता रहा है कि कैसा शब्द हो सकता है। मेरे पास छः पेंसिल है, मनीष के पास मेरे से दो अधिक है, मनीष के पास कितने पेंसिल है? अगर मेरे पास छः पेंसिल है भाई साहब, मनीष के पास मेरे से दो अधिक है, यानी मनीष के पास क्या हो जाएगा, हमारा जो छः था उसमें हमने दो ऐड किया, यानी बोल सकते हैं कि हमने तो तुलना तो किया, दोनों के बीच तुलना किया, लेकिन फिर उसके बाद क्या किया, वैसी तुलना किया जो जमा वाला है, तुलनात्मक जमा, यानी दोनों के बीच हम तुलना तो कर रहे हैं पर कैसा, जोड़ने वाला, तभी तो आठ आ रहा है ना। मनीष के पास कितने पेंसिल है, यानी आठ, यानी तुलनात्मक जमा किया तभी तो आठ आया ना, तो बोल सकते हैं तुलनात्मक जमा। राइट आंसर हो जाएगा option number one. Okay, 53 number है कि हिंदी अरबी गणना प्रणाली के निम्नलिखित के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। एक संख्या में अंक की स्थिति इसका मान बताती है। एक संख्या में अंक की स्थिति उसका मान बताती है। यह योग योगात्मक प्रकृति का है। इसमें आधार दो की प्रणाली का पालन किया जाता है। ये गुणात्मक प्रकृति का है। देखिए ये क्वेश्चन जो है ना, मुझे खुद पता नहीं है, डाउट में है। अगर आप लोगों को पता होगा तो प्लीज़ कमेंट करना, क्योंकि ये थोड़ा सा हिंदी अरबी गणना प्रणाली है ना, इसके बारे में पढ़ना होगा। तो ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है जो थ्योरी से डायरेक्ट। ओके, बाकी हम देखते हैं ये 54 नंबर है, प्राथमिक स्तर पर ज्यामिति के अध्यापन के लिए वांछनीय प्रकार प्रक्रिया पहचानिए। कौन सा बेस्ट प्रक्रिया है आपको बताना है। प्राथमिक स्तर पर ज्यामिति को सरल मूलभूत आकृतियों की पहचान तक सीमित रखना चाहिए। सीमित क्यों रखेंगे भाई, अगर आ गया त्रिभुज बनाना तो कुछ और बनाओ उससे, तो सीमित नहीं रखना है ना इसको, तो ये तो गलत हो जाएगा पहला। अध्यापक को प्रारंभ में सरल आकृति के स्पष्ट परिभाषा देना चाहिए और उदाहरण दिखाना चाहिए। पहले क्यों हम भाई परिभाषा देंगे, पहले तो उदाहरण देंगे ना, उसके बाद पहले हम उसका क्या बोलेंगे, प्राथमिक विद्यालय पे बोला तो हम उसका चित्र बनाएंगे, चित्र बनाकर तब करेंगे। बच्चों को प्रचुर अवसर दिया जाना चाहिए कि वो दिग्स्थन की अंतर्दृष्टि समझ को विकसित कर दें। जब भी कोई अवसर आ जाए ना, तो भाई साहब उसको टिक कर देना, क्योंकि ज़्यादा चांस है सही होने का। क्योंकि हम जब बच्चों को अवसर देते हैं, क्योंकि आज के जो शिक्षा है उसमें क्या है ना, लर्न, लर्निंग बाय डूइंग, यानी खुद से करो सीखो, तो उसमें समझ ज़्यादा विकसित होता है जब खुद से करते हैं। अगर बच्चों को अवसर देते हैं करने के लिए, तो हम बोल सकते हैं कि बच्चों को प्रचुर अवसर दिए जाना चाहिए, ठीक है ना, ताकि अपना अंतर्दर्शी क्षम समझ है ना उसको विकसित कर सके। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बाकी 55 है आपका, निम्नलिखित में से क्या गणितीय तर्कणा का सूचक है? गणितीय संकल्पनाओं की परिभाषा देने की क्षमता, गणितीय प्रक्रिया की तर्क संगतता देने की क्षमता, परिकलन में निरूपता की क्षमता, या फिर विभिन्न परिस्थितियों में सही सूत्रों को स्मरण करने की क्षमता। ये तो गलत हो जाएगा, स्मरण तो होगा नहीं। बाकी अब देखते हैं परिकलन में निपुणता की क्षमता, यानी हमें गुणा अगर फास्ट आ जाए तो ऐसे तो ना गणितीय तर्कणा का सूचक है। गणितीय प्रक्रिया के तर्क संगतता देने की क्षमता आ जाए तो बोल सकते हैं कि हमें गणितीय तर्कण का सूचक है। गणितीय संकल्पनाओं की परिभाषा देने की क्षमता ये भी बोल सकते हैं, बस बेस्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा आपका। राइट आंसर हो जाएगा क्या, टू हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन है आपका, ये आ गया आपका डी आई से क्वेश्चन, ठीक है। इससे मैं कुछ करना नहीं है, आप लोग खुद से कर सकते हो, मैं आपको बस बता देता हूँ कैसे करना है। देखिए संजय के पास हाफ के जी टमाटर है, तो आप एक के जी टमाटर का देख लीजिए, एक के जी टमाटर कितना है, एक के जी टमाटर आपका मूल्य चालीस रुपये है, तो हाफ का हो जाएगा कितना, ट्वेंटी, ठीक है। अब क्या है ना कि एक के जी आलू ले लिया, एक के जी आलू बोले तो दो के जी का पच्चीस है तो साढ़े बारह हो जाएगा, साढ़े बारह होगा, बारह पचास लिख देते हैं। अब क्या बोल रहा है कि हाफ के जी गाजर लिया, गाजर कैसे है यहाँ पर 250 ग्राम मिल रहा है बीस का, यानी चार से गुना करेंगे तो हज़ार होगा, एक के जी होगा, यानी अस्सी एक के जी का, तो चालीस हो जाएगा आधा के जी का, ठीक है। अब क्या करेंगे, 250 ग्राम मिर्च ले रहा है, यानी 100 ग्राम का दाम दस रुपया है, तो दो पॉइंट पाँच से गुना करो तो कितना हो जाएगा, दस को यानी बोले तो दो पॉइंट पाँच से गुना करो यानी पच्चीस आएगा, पच्चीस रुपया आ जाएगा ना। और छः नींबू खरीदा, यानी एक नींबू, चार नींबू का दाम दस रुपया, तो दस बटा चार हो जाएगा एक नींबू के लिए। और यहाँ पर क्या किया, छः से कर दिया, तो दो दूनी चार, दो पच्चीस दस, दो तीन छः, यानी पंद्रह रुपया आ गया। तो टोटल क्या है, क्या आया, पाँच पाँच दस, दस दो बारह आया, चार दो छः, एक सात, एक आठ, दो दस, दस और एक ग्यारह पॉइंट, यानी एक सौ बारह पॉइंट पाँच रुपया आया। कितना? एक सौ बारह पॉइंट पाँच। ये आंसर हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ठीक है। इसको करना है सिंपल सा, सॉरी सॉरी एक क्या बोल रहा है कि उसको 200 का नोट दिया, यानी 112.5 तो हमारा सामान खरीदे, लेकिन 200 का नोट दिए तो भाई वापस कितना करेगा, ये निकलना था ना, तो सिंपल माइनस करना था यहाँ पर, ठीक है। दस बजे पाँच हो गया, नौ में से दो गया सात आ गया, और ये नौ में से आठ आ गया, ये खत्म हो गया, तो ऑप्शन नंबर टू होगा राइट, ठीक है। सॉरी सॉरी मैंने देखा नहीं, क्वेश्चन को पूरा पढ़ा नहीं, इसलिए बोलते हैं क्वेश्चन को पूरा पढ़ा कीजिए। दो सौ, दो सौ का नोट दिया तो बोला कि दुकानदार उसे वापस कितना देगा, तो भाई हम एक सौ बारह पॉइंट पचास रुपये का क्या खरीदें, सामान खरीदे, तो उसमें से माइनस कर देंगे तो वो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, राइट आंसर वो आ जाएगा। 57 नंबर है कि मैं एक दो अंकों की संख्या हूँ, दहाई के स्थान पर अंक और इकाई के स्थान पर अंक क्रमिक अभाज्य संख्या है, अंकों का योग तीन और चार का गुणज है। तो देख लीजिए क्या है कि मैं एक दो अंकों की संख्या, दो अंकों की तो सब है भाई साहब, दहाई के स्थान पर अंक और इकाई के स्थान पर क्रमिक अभाज्य संख्या है, क्या है, क्रमिक अभाज्य संख्या है। दहाई के स्थान पर अंक, दहाई के स्थान पर कौन है, पाँच है, और इकाई के स्थान पर क्रमिक अभाज्य संख्या पाँच सात है, सही है, दो तीन भी है, तीन पाँच भी है, बट एक तीन नहीं है तो ये तो गलत हो जाएगा। बाकी ये ऑप्शन में देखते हैं, अंकों का योग तीन और चार का गुणज है, तो इसको हम जब जोड़ते हैं तो पाँच सात बारह आता है, तो बारह तो तीन और चार से दोनों से डिवाइड है, तीन दो पाँच है, ये नहीं है, पाँच तीन आठ है, ये चार से डिवाइड है पर तीन से नहीं है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जल्दी जल्दी करते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, इसको हम लोग छोड़ते हैं, इसको हम कभी आपको अलग से कराऊंगा, टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा इस वजह से। बाकी आप 59 देख लीजिए। 59 क्या करना है, आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तृतीय स्थान पर होगी। तो आप देख सकते हो कि जो आपका सेवन पॉइंट जीरो सेवन है, सेवन पॉइंट सेवन जीरो है, सेवन पॉइंट सेवन जीरो सेवन है, सेवन पॉइंट जीरो जीरो सेवन है और जीरो पॉइंट सेवन सेवन है, तो यानी सेवन पॉइंट वाला देख लेना है। तो सेवन पॉइंट आपका जो सेवन जीरो सेवन है और सेवन पॉइंट सेवन जीरो यहाँ पर जीरो है ना, तो यहाँ पर एक और जीरो रख लो, ये जो है ना ये आपका ये ये जो है ना आपका, इसमें हम क्या करेंगे कि seven point seven zero zero रख देंगे तो बड़ा कौन हो जाएगा, ये वाला आएगा, ये छोटा होगा। तो बोल सकते हैं इस प्रकार से हम लिख लेते हैं कि seven point seven zero seven ये आपका सबसे बड़ा हो गया। उसके बाद उस इससे बड़ा कौन आएगा, seven point seven zero zero ये आएगा, ये वाला। उसके बाद कौन आएगा आपका, सेवन पॉइंट जीरो सेवन आएगा, ये आएगा।
सेवन पॉइंट जीरो सेवन आएगा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद ये वाला आएगा सेवन पॉइंट जीरो जीरो सेवन आएगा, आप देख सकते हैं। और लास्ट में आएगा ये जीरो पॉइंट सेवन सेवन। तो कहने का मतलब कि हमें तीसरा तीसरा स्थान पर बोल रहा है, तो पहला स्थान पर ये आएगा, दूसरा स्थान पर ये आएगा, तो तीसरा स्थान पर कौन आएगा, सेवन पॉइंट जीरो जीरो सेवन। आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, सॉरी आरोही क्रम में, एक होता है अवरोही क्रम में, यानी बढ़ते क्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो बढ़ते क्रम में जब करेंगे तो इससे करेंगे, ये छोटा, ये वाला छोटा, उसके बाद ये, उसके बाद ये, तो भाई वही आने वाला है। तो सेवन पॉइंट जीरो सेवन हो जाएगा राइट आंसर आपका, ये ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। ओके, आप खुद कर लेना। बाकी ये क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन में कुछ है नहीं, इतना लेंदी है पर कुछ नहीं है, ठीक है। देखते हैं, एक पाँच अंकों की संख्या में दहाई के स्थान का अंक आठ है और इकाई के स्थान का अंक दहाई के स्थान के अंक का एक चौथाई है। हजार के स्थान का अंक जीरो है, एम सवे स्थान का अंक इकाई के स्थान का दुगना है, दस हजारवें स्थान का अंक इकाई के स्थान का तिगुना है। संख्या क्या है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू रखेंगे, इस क्वेश्चन को करेंगे। आपको मैं अलग से कराऊंगा जो दो क्वेश्चन बच गया, क्योंकि ये टाइम ज़्यादा लग रहा है, टाइम ज़्यादा हो चुका है, तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा। इस वजह से मैं आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, ये इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।